अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज Rubina Ansari Kitchen में आपके लिए Chicken Wonton तैयार हो रहे हैं। 300 ग्राम chicken breast piece और इन दो हरी मिर्चों को हम चॉपर में डालकर चॉप कर रहे हैं। ये देखिए, ये मैंने चॉप कर लिया है। बस इतना ही मुझे चाहिए था। बहुत ही अच्छा सा सॉफ्ट सा ये कीमा बन गया है, बारीक सा। अब मैं इसे इस बोल में डाल रही हूँ और इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। सबसे पहले मैंने एक प्याज निकाल ली है, इसको मैं ग्रेट कर रही हूँ। ग्रेट करने के बाद मैं इसको स्क्वीज़ करके इसका पानी निकालूंगी, क्योंकि हमें ये बग़ैर पानी के ड्राई चाहिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बने बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सके। देखिए, इस तरह ये मैंने तैयार कर ली है। अब मैं चिकन का कीमा ला रही हूँ और इसमें मसाले डालूँगी। सबसे पहले मैं इसमें एक टीस्पून अदरक और लहसुन जो गाढ़ा गाढ़ा है और आधा टीस्पून नमक का डाल रही हूँ। नमक कम इसलिए डाला है कि यहाँ मैंने एक टेबल स्पून soye sauce डाला है, एक टीस्पून काली मिर्चें और ये प्याज डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स करके पंद्रह मिनट के लिए मैं इसे रेस्ट के लिए रखूँगी। व्यूअर्स, पंद्रह मिनट हो गए हैं। दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पर slurry बना ली है मैदा और पानी डाल के, और ये मैंने समोसे की पट्टियाँ ली हैं जिन्हें मैंने स्क्वायर में काट लिया है। ये पाँच पाँच इंच की पट्टियाँ हैं, आप चाहें तो छोटी या बड़ी भी हो ले सकते हैं। अब मैं इसमें एक टेबल स्पून भर के ये चिकन का मटेरियल जो मैंने बारीक सा बनाया था ये लग, डाल रही हूँ और किनारों को सील करने के लिए slurry लगा रही हूँ। इसे देखिए, मैंने इस तरह उंगली की मदद से लगा लिया है। ये दो साइड पे लगाई है, बाकी में मैं आपको चार पे भी लगा के बनाऊंगी। देखिए, इस तरह से ये किनारे हमने सील कर लिए हैं। अब सेंटर से मैंने फिंगर से प्रेस करके इसके दो कोने मिला लिए हैं और ये वॉन्टॉन किश्ती की शक्ल का हो गया है। देखिए, इस कोने को भी slurry से जोड़ दिया। देखिए, थोड़ा सा प्रेस किया, अब ये खुल नहीं रहा है। अब इसी तरह मैं दूसरा बनाऊंगी। दूसरे के मैं चारों तरफ slurry लगाऊंगी। ये देखिए, slurry हम इसलिए लगाते हैं कि इसकी वजह से ये खुलता नहीं है, अगर खुल जाएगा तो फिर हमें परेशानी होगी। इस तरह से ये दूसरा वॉन्टॉन भी तैयार हो रहा है। ये देखिए, slurry मैंने थोड़ी सी गाढ़ी सी बनाई है और अब हम तमाम वॉन्टॉन तैयार कर चुके हैं। ये देखिए व्यूअर्स, अब मैंने ऑयल चूल्हे पे रखा हुआ है जिसे मैंने बहुत तेज़ गर्म करके फिर फ्लेम मीडियम कर दिया था। अब मैं एक एक करके इसमें चंद वॉन्टॉन डाल चुकी हूँ।
अब फ्लेम जो है मीडियम लो है क्योंकि आपको पता है कि अंदर कीमा कच्चा है। अब इसे आहिस्ता आहिस्ता चलाते हुए मैं गोल्डन ब्राउन करूँगी। व्यूअर्स, तकरीबन सात से आठ मिनट हो चुके हैं और ये तैयार हो गए हैं। पहले मैं इन्हें निकाल के टिश्यू पेपर पे रखूँगी ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जज्ब हो जाए। अब ये एक और मैं फ्राई कर रही हूँ, मैं ज़्यादा फ्राई नहीं करूँगी, कुछ मैं स्टोर करके रखूँगी रमज़ान के लिए क्योंकि ये मैं इफ्तारी के लिए तैयार कर रही हूँ। ये देखिए व्यूअर्स, दूसरा भी तैयार हो गया जो मैंने एक अकेला डाला था। फ्लेम ऑफ करके इसे निकाल रही हूँ। तो मिलते हैं प्रेजेंटेशन पे। व्यूअर्स, आपके लिए मज़ेदार से Chicken Wonton तैयार हो गए हैं। देखिए अंदर से भी गल गए हैं और स्टफ्ड हैं। इसे मैंने गार्लिक सॉस के साथ सर्व किया है। यहाँ ये मैंने कुछ कच्चे रखे हैं जिन्हें जिप लॉक बैग में रखकर आप फ्रीज़र में रख दीजिएगा और आराम से एक महीने तक आप इफ्तारी के लिए इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। मिलते हैं एक और नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। अस्सलाम वालेकुम और अल्लाह हाफिज़।